नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं IT industry के market leader Tata consultancy services के बारे में, यानी कि TCS के बारे में। इसमें कुछ समय में भारी तेज़ी देखने को मिली है, 1500 के लेवल के बाद इसमें अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। तो क्या हमें इसमें बाय करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए या फिर सेलिंग करनी चाहिए, इसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। तो चलिए बात करते हैं TCS के बारे में। तो आप देख सकते हैं TCS का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है 2020 रुपीज़, जो कि है 1.46% ऊपर। अगर बात करें इसके 52 वीक लो के बारे में तो वो है 1506 रुपीज़, जिससे ये अच्छा खासा अपमूव दिखा चुका है। लेकिन अपने 52 वीक हाई 2300 के लेवल से ये ज़्यादा नीचे नहीं है। अगर हम यहाँ पर इसे खरीदते हैं और ये 2300 के आसपास पहुंचता है तो हमें इसमें 15% की ही अपसाइड देखने को मिलेगी। अब बात करेंगे इसमें टेक्निकल रेटिंग के बारे में, तो आप देख सकते हैं वेरी बुलिश है। पिवट लेवल है 2004 रुपीज़, जिसके ऊपर ये सक्सेसफुली क्लोज हुआ है और जो रेजिस्टेंस ये फेस कर सकता है वो है 2047 रुपीज़ का। अगर वैल्यूएशन की बात करें तो seven lakh fifty seven thousand crore की मार्केट कैप है, पी रेशियो है 22.79 और इंडस्ट्री पी है 18.44। आपको इंडस्ट्री पी से महंगा मिल रहा है क्योंकि मार्केट लीडर है तो महंगा तो मिलेगा ही। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो काफ़ी अच्छा डिविडेंड है 3.62% का। डिलीवरेबल्स भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है 53.46%। अब बात करेंगे हम इसके फाइनेंशियल्स के बारे में, तो आप देख सकते हैं मार्च 19 में नेट प्रॉफिट 8,152 करोड़ था, जून 19 में 8,153 करोड़, सितंबर 19 में 8,058 करोड़, दिसंबर 19 में 8,143 करोड़ और मार्च 2020 यानी कि इसका लेटेस्ट क्वार्टर फोर रिजल्ट्स आया है net profit 8,093 crore. Quarter on quarter और ईयर ऑन ईयर बेसिस दोनों पे थोड़ी सी डिक्लाइन देखने को मिली है, लेकिन ओवरऑल रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आए हैं। तो IT industry को ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ा है इस लॉकडाउन की वजह से। वर्क फ्रॉम होम इनके लिए बहुत ही अच्छा और सूटेबल होता है, इसलिए इनके नेट प्रॉफिट पर भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो अब देखेंगे चार्ट्स पर कि कैसी मूवमेंट दिखाई दे रही है और आगे आने वाले दिनों में कौन से लेवल से जहाँ पर ये रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ, एक दो लाइन्स दिखाना चाहता हूँ, कौन सा ट्रेंड ये कुछ दिनों पहले फॉलो कर रहा था और आगे कौन सा ट्रेंड फॉलो कर सकता है। तो आप देख सकते देख सकते हैं कि नीचे की लाइन सपोर्ट की तरह चल रही थी और ऊपर की लाइन चल रही थी रेजिस्टेंस की तरह। 1500 के लेवल के पास इसने सपोर्ट लिया, उसके बाद अच्छी रिकवरी देखने को मिली, लेकिन ये रेजिस्टेंस लाइन को तोड़ नहीं पा रहा था और एक दिन इस रेजिस्टेंस लाइन को इसने तोड़ दिया, उसके बाद इसका ट्रेंड बदल गया है। तो आप देख सकते हैं इस ट्रेंड के बदलने के बाद ये ऊपर निकल चुका था, उसके बाद फिर से ये नीचे आ गया, लेकिन जो लाइन पहले रेजिस्टेंस की तरह फेस हो रही थी अब वो इसके लिए सपोर्ट बन चुकी थी। तो उसके बाद फिर से इसमें तेज़ी देखने को मिली है और आज ये 2020 तक पहुंच चुका है। तो मुझे लगता है कि ये एक बार फिर इसे रेजिस्टेंस ले सकता है आपने देखा कि पहले भी इसने 2000 के ऊपर रेजिस्टेंस फेस किया था और वापस स्टॉक 1875 तक आ चुका था, लेकिन उसके बाद फिर से रिकवरी देखने को मिली और आज ये 2000 के ऊपर निकल चुका है। और आज ये सिर्फ ये रेजिस्टेंस लाइन नहीं है बल्कि उसका 200 डेज का ईएमए भी है जो कि उसके लिए रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। अगर ये रेजिस्टेंस टूटता है तो इसमें और फर्दर मूवमेंट हमें अप मूव देखने को मिल सकता है। तो अब मैं आपको सारे ट्रेंड लाइंस निकालूंगा और हम ऑल टाइम चार्ट देखेंगे जिसमें एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने ऑल टाइम चार्ट लगाया है, इसने हमें कितने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, लेकिन ये काफ़ी समय से ऊपर कंसोलिडेट करता हुआ दिखाई दे रहा है। 2000 से 2200 के लेवल पर ये ट्रेड करता था। अब फिर से देखेंगे हम वन ईयर टाइम होराइजन जिसमें एक कैंडल वन डे को रिप्रेजेंट करेगी। तो आप देख सकते हैं कि ये 2250 के आसपास पहुंच सकता है, लेकिन मुझे लगता है अगर हम इसमें अभी फ्रेश बाइंग करते हैं तो सिचुएशन हमारे फेवर में नहीं है। अगर ये जाता भी है ऊपर तो 2250 तक जाएगा, जो कि होगा सिर्फ 15% का प्रॉफिट, और इसके नीचे के रिस्क बहुत बढ़ जाएंगे क्योंकि इसका जो लो था वो 1500 का था, जो कि काफ़ी डीप है। तो मुझे लगता है कि इसमें फ्रेश बाइंग तो हमें अवॉइड करनी चाहिए, लेकिन अगर आपने इसमें पहले से पोजीशन बनाई हुई है तो आप इसे कंटिन्यू कर सकते हैं। अब देखेंगे इसके इंडिकेटर्स हमें क्या बता रहे हैं। तो आप देख सकते हैं मनी फ्लो इंडेक्स काफ़ी ऊपर निकल चुका है, अब 72 चल रहा है, लेकिन अभी तक ओवरबॉट नहीं हुआ है, इसलिए अभी तो हम सेफ हैं, लेकिन ओवरबॉट कभी भी हो सकता है, इसलिए फ्रेश बाइंग तो अभी अवॉइड ही करना चाहिए। एमएसीडी की बात करें तो आप देख सकते हैं एमएसीडी ने तो कब का हमें बुलिश क्रॉसओवर दे दिया था, उसके बाद कभी भी इसने हमें बियरिश क्रॉसओवर दिखाई नहीं दिया है। अगर बात करें बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख सकते हैं बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के आसपास ही इसने क्लोजिंग दी है, यानी कि अभी थोड़ा सा टेक्निकल इसमें नीचे हमें गिरावट देखने को मिल सकती है। अब बात करेंगे आरएसआई के बारे में कि आरएसआई में कैसी मूवमेंट आ रही है। तो आप देख सकते हैं धीरे-धीरे आरएसआई भी ऊपर ही जा रहा है, 62.56 का आरएसआई हो चुका है। तो मैं आपको बता चुका हूं कि अलग-अलग लेवल्स की कैसे हमें एक पुराने रेजिस्टेंस पर TCS ने सपोर्ट लिया और उसी सपोर्ट के आधार पर स्टॉक ऊपर निकल गया था। लेकिन अभी का जो रेजिस्टेंस, न्यू रेजिस्टेंस है, वो है 200 डेज का ईएमए, जो कि एक करंट मार्केट प्राइस के आसपास। अगर ये रेजिस्टेंस टूटेगा तो इसमें फर्दर और हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है, लेकिन वो तेज़ी सस्टेनेबल नहीं हो सकती क्योंकि मार्केट्स काफ़ी वीक है। इसलिए मेरा मानना है कि फ्रेश बाइंग हमें इसमें अभी टालनी चाहिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अपमूव हमें इसमें दिखाई नहीं दे रहा है। पोटेंशियल इतना नहीं है जितना कि स्टॉक ऊपर ऑलरेडी ऊपर निकल चुका है। अभी इतना पोटेंशियल इसमें बचा नहीं है कि ये ज़्यादा ऊपर जा सकता है, क्योंकि 2300 इसका ऑल टाइम हाई है। अगर ये वहाँ तक भी पहुँच जाएगा तो हमें सिर्फ 15% के रिटर्न्स देगा और रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है क्योंकि स्टॉक नीचे कभी भी आ सकता है, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक ऊपर निकल चुका है, निकल चुका है तो प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिल सकती है। और अगर सपोर्ट लेवल्स की बात करें, जो अभी नज़दीक के सपोर्ट लेवल्स हैं वो है इसके येलो लाइन जो कि है ट्वेंटी डेज़ के ई एम ए, वो है one thousand nine hundred and twenty one। नज़दीक का सपोर्ट लेवल यही है। अगर आप उससे भी नज़दीक के सपोर्ट लेवल की बात करें तो वो है हंड्रेड डेज़ का ई एम ए one thousand nine hundred and sixty का। लेकिन वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का ओवरऑल सपोर्ट काफ़ी स्ट्रांग है। अगर ये सपोर्ट टूटता है और स्टॉक नीचे आ सकता है तो बिल्कुल भी आ सकता है, क्यों नहीं आ सकता, क्योंकि वैसे भी स्टॉक काफ़ी ऊपर चुका है, ऊपर आ चुका है। इसलिए स्टॉक अगर नीचे आता है तो इसमें आगे के फर्दर नीचे के लेवल्स फिर से देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल फ्रेश बाइंग मैं अवॉइड करूंगा, इसलिए मैं आपको भी यही राय दूंगा कि आप भी अवॉइड कीजिए। बाकी आपका डिसीजन है, इन्वेस्टमेंट एक पर्सनल, पर्सनल डिसीजन होता है, तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से बात कीजिए। अगर आपको लगता है कि इसमें इन्वेस्ट करना है तो आप कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.